हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई यूटीब चैनल, स्टड़ी विद पैशन, अज दी वीडियो विच असी डिस्कस करांगे तो अर्डेनाल, मास्टर केडर मैं असे टॉपिक, कौनिक सेक्शन दी पार्ट पैरा बोला नाल रेलेटेड कुछी इंपोर्टेंट एमसी अला भी बहुत सारी वीडियो असी अपनी यूटीब चैनल उपर अपलोड कर चुके हैं, जेकर तुसी ओ वीडियो नहीं देखियां तो उनना वीडियो नो जरूर देख लाना, जेकर तुसी हज़तक साथे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं कितता, तो चैनल नो कर लिए, ता स्टार्ट कर दियां जी अज़ा टॉपिक, कोश्चन फर्स्ट है, वाट इस द लेंथ आफ दा स्मॉलेस्ट फोकल कोड ऑफ दा पैराबोला, वाइस के रिकल टू फोर एक्स, कैनल असी लेंथ फाइंड आउट करनी है कि इस दी इस पैराबोला दी स्मॉलेस् उन कैनल जेड़ी इस पैराबोला दी जो है, स्मॉलेस्ट फोकल कोड हों दिया, उन दिया उस दी लेटेस्ट रेक्टम हों दिया, ता लेटेस्ट रेक्टम दी लेंथ सा उन पता है, उस दा फार्मूला की है, फोर ए देकल हों दे उस दी लेंथ, ता ओप्शन सी जो है, इ समी लेक्टम नूद कर रहे है तो सन पतै है अगर समी लेक्टम होए तो समी लेक्टम होए ओल फोकल कोर सेग्मेंट्स लाति होज ऐगा है तो स्पी लेक्टम कें, according किस्ते विच होंगे HP दे विच होंगे ता option C जो है इस था correct answer आचेगा next है the coordinates of the focus of the parabola described parametrically by x is equal to 5t square plus 2 y is equal to 10t plus 4r असी focus से coordinates find out करने ने ओधर parametrically form जो है सानु को प्यारा बोला दी given है तो पहला है तो t square value तो t value निकालांगे यानि एक ही बांज़ेगा x minus 2 upon 5 equal to is the value कि आज़ेगी t square देखको लाज़ेगा तो कि आज़ेगा y minus 4 upon 10 equal to किस्ते आगया t देखको लाज़ेगा तो उन t square equal to t square होएगा तो यानि इसती value is the square equal हो ज़ेगे तो जो है cross multiply कारदांगे कि आज़ेगा 5 into the whole square open कारता है तो 100 आज़ेगा निचे into x minus 2 equal आगया तो की बांगया है 5 नो इसे नाल cancel करांगे तो यते 20 आज़ेगा तो 5 minus 4 the whole square किससे एकोल आगया साड़ेकोल 20 into x minus 2 तो इसनो असी की लिख सकते है capital y square is equal to 20x तो इसनो जोदो compare करांगे y square equal to 4 a x नाल तो 4 a दी value की आज़े कि साड़ेकोल 20 तो a दी value की आगी 5 आगी तो उन focus की हो गया साड़ेकोल इस दा इस parabola दा focus की आगया 5 0 आज़ेगा तो इता पर साड़ेकोल इस parabola दाया तो इस find की दा करने इस parabola दा तो इत्तो की आज़ेगा x minus 2 equal to 5 दे आगया y minus 4 जो है किस दे आज़ेगा 0 दे इकोल आज़ेगा तो x दी value की आगया तो 7 दे इकोल तो y दी value की आगया 4 आगया तो जड़ा साड़ा required focus सी find out करने ok आज़ेगा साड़ेकोल 7,4 आज़ेगा तो option a जो है correct turns आज़ेगा next है the angle between the tangents grown from origin to the parabola y square equal to 4a into x minus a can they जो origin तो किस दे draw किती हैं कियाने इस parabola दे उपर जो tangents draw किती हैं कियाने उनना दे between असी angle find out करने तो की होएगा असी angle find out करने तो कोई भी line साड़ेकोल parabola की given है y square equal to 4a into x minus a कोई भी line जो origin जो पास कर दिया वो किस form दी होएगी y is equal to mx type d होएगी y is equal to mx which value put कर दो तो की बनजेगी equations आड़ेकोल quadratic equation आगी हुँ जेड़ी एक equation बनेगी यह जो parabola नो 2 coincident points से उठ्टे जो है कटक करेगी तो इन्दे roots की आजाने यानि की equal roots आँगे उक दो आँगे जो तो discriminant से 0 होएगा तो discriminant की कर दांगे से 0 कर दांगे की बनजेगा 16 a square minus 16 a square m square equal to 0 16 a square कॉमबन निकालके minus कर दांगे तो की बनगे 1 minus m square equal to 0 तो m दिया values की आगे है तो साड़ेकोल plus minus 1 आगे है तो यानि की एथो m की नहीं है तो साड़ेकोल slopes नहीं यानि m1 तो साड़ेकोल 1 आगी 1 minus 1 आगी तो product of slopes की आगी साड़ेकोल minus 1 तो जो तो slopes से product साड़ेकोल minus 1 होएता उना तो इच एंगेल किन्ने दा हुन्द है 90 डिग्री दा एंगल हुन्द है तो option B जो है इस दा correct answer आजेगा next question है the slope of the line touching both the parabolas y square equal to 4x and x square equal to minus 32y उस line दी slope find out करनी है जेड़ी इनना दोना parabolas नो की कर दिये touch कर रही है ता की बांजेगा दोनों parabolas जित्ते होई ने साननों ता इनना ते पहला सी tangent दी equation निकाल दे पहली पहला parabola दे होते फिर दुझे parabola दे होते ता पहली parabola दे होते अगर slow form दे विचा सी tangent निकाले की बनेगी y is equal to mx plus a upon m a तो साड़े कुल 1 आजेगा यानि 1 upon m similarly second parabola दे होते tangent equation की होईगी y is equal to mx plus a m square a किनना आजेगा साड़े कुल second parabola दे क्योंकि सानों क्या होए कि दोनों parabolas जो है उन्हानों एक line जो है दोना parabolas नों touch कर रही है ता दोनों tangent होन गया same जो line नों represent करन गया ता दोनों है इन्हानों equate कर लिया mx नल mx cancel होगा ता 1 upon m दी value की आगी साड़े कुल 8m square आगी ता यानि कि m3 की जो है इसता correct answer आजेगा next है the parabola having its focus at 3,2 and directrix along the y-axis has its vertex at तो अदे कोई parabola focus सानुगीवन है 3,2 तो उन्हान दी directrix सानुगीवन है along y-axis तो उसा vertex तसने किते होईगा उन focus सानुगीवन है 3,2 तो आ ले लिया तो जो directrix है y-axis ये लोंग है तो इस्थे होईगा तो यानि पैराबोला इस फोर्म दे विच होईगा तो जो इन्दा वर्टेक्स सानुगीवन पाता है जो है उसदा directrix तो distance तो focus तो distance always कि होईगा है और same होईगा यानि कि ये vertex mid point होईगा इन्हान दा focus सानुगीवन है 3,2 तो इस्थे कि ये y coordinate जो है इसदा कि आज़ेगा 2 आज़ेगा तो इस्थे x y x इस्थे x की उन्दा सादा 0 तो इन्हान दा mid point होईगा vertex तो इन्हान दा mid point निकालांगे 0 plus 3 upon 2 2 plus 2 upon 2 यानि 3 by 2,2 जो है इन्हान दा vertex आज़ेगा तो option b जो है इसदा correct answer आज़ेगा next है if a double ordinate of the parabola y square equal to 4ax b of length 8a कैंदे अगर सादे को double ordinate सानू given है उस एक parabola y square equal to 4ax तो उस जी length की given है सानू 8a given है ता सी angle find करने कि इस्ते विच jadian lines बरनगी है vertex जो की vertex नो जोइन करनगी है कि इस्ते नाल ends of double ordinate ता पहला diagram देखते है suppose आज़े को right-handed parabola सानू जिद्धा दितता होए ता अंदा vertex है होएगा vertex तो जो ordinate दे जो उस नाल जो line हो उसनो जोइन करके बननगी है उनना दे between असी की find out करने angle find out करने ता असी ordinate दे जड़े ends ने हो suppose कर लेएक ता a 80 square comma 280 ते b 80 square comma minus 280 आसी suppose कर ले ता हुन सानू double ordinate दे length दितती होई है यानि ए length सानू दितती होई है a b तो length distance formula रही है यासी length जो है इस ते इककल करती ता इता 0 ही बन जेगा तो 4a t equal to किस्ते आगया a ते दे a नाले cancel ता t दी value की आगी साड़े कोल 2 आगी ता a दे b point दे coordinate सासी इस थो find t दी value जो है इस तो find out करके a दे b दे coordinate find out कर ले हुन सी vertex तो draw किती है vertex wise square equal to 4a x पैरा बोला था कि हुन दे साड़े कोल 00 ता vertex ता slopes सी निकाल लिया oa दी slope की हुएगी साड़े कोल 4a minus 0 upon 4a minus 0 यानि की 1 ते obi दी slope की हुएगी साड़े कोल 4a minus 0 upon minus 4a minus 0 यानि की minus 1 ता product की हुएगी इना slopes दी की आगी minus 1 ता दोना lines ये between angle की हुएगा साड़े कोल 90 degree हुएगा ता option D जो है इसता correct answer आचेगा next है the number of distinct normals that can be drawn from 11 by 4,1 by 4 to the parabola y square equal to 4x किन्या normals आसी draw कार सकते हैं इस point तो इस पैरा बोला दे उपर अलग लग ता जो distinct normals किसे भी point तो draw कितिया जा सकते हैं किन्या maximum draw कार सकते हैं आसी 3 जो है normals draw कार सकते हैं ता option A जो है इसता correct answer आचेगा अगर तो नो questions वदिया लग रहे हों ता वीडियो नो like जरूर कर देओ next है the equation of the tangent to the parabola y square equal to 8x which is perpendicular to the line x minus 3y plus 8 equal to 0 ता सी tangent दी equation find out करनी है इस parabola दे उपर जेड़ी की है tangent इस line दे उपर की है perpendicular है यानि कि tangent दी slope दे इस line दी slope दी जो product होएगी क्योंगे minus 1 होएगी तो सानु पहरा बोला पहला सानु की given है y square equal to 8x तो 4 ए दी value थो किन्दी आगी 8 आगी यानि कि a दी value की आगी साड़े कर 2 आगी तो given line सानु की given है x minus 3y plus a equal to 0 इन दी slope की आजेगी साड़े कूल 1 by 3 तो tangent दी slope की होएगी साड़े कूल minus 3 होएगी क्योंकि दोनों lines आपस की सी गया perpendicular सी तो tangent equation की होएगी साड़े कूल y is equal to mx plus a upon m होएगी m साड़े किन्या minus 3x plus a upon m होएगी a साड़े किन्या 2 upon m की आगा minus 3 तो ए दोनों इदली साड़े की होजानगी यह प्लस दी बान जानगी the angle between the tangents drawn from the point 1,4 to the parabola y is equal to 4x तो की आज़ेगा equation of angle जो है tangent से between find out करने जो इस point द्रो किते हैं इस parabola देते equation of tangent की होएगी साड़े कोल y is equal to mx plus a upon m होएगी a साड़े तो किन्या आज़ेगा 1 आज़ेगा ता 1 upon m जो है equation of tangent आगी उने क्योंकि point किस चो पास कर रही है 1,4 ता 1,4 जो इसनों पास कर आवाँगे equation साड़े की आज़ेगी m square minus 4m plus 1 equal to 0 आज़ेगी ता इसे दो रूटस आज़ेगे एक स्पोस कार लो m1 एक m2 ता दोना दा sum की होएगा तो 4 ते product की होजेगी 1 ता जी अगर angle जो tangents बान रही है ने उनना between अगर angle theta बान रही है ता 10 theta किस देकल होएगा m1 minus m2 upon 1 plus m1 into m2 दा mod देकल होएगा ता m1 minus m2 किस देकल होएगा ता m1 minus m2 किस देकल होएगा सि पहला find out कर लान या हो किस देकल होएगा m1 plus m2 दा whole square minus 4 m1 m2 ता इस दे value किस देकल 4 यानी 4 दा square 16 minus 4 into m1 m2 किस देकल 4 ता under root of 12 आजेगा यानी कि 2 root 3 आगया ता इस दे value पुट्ट कारती 2 root 3 ये आगया 1 plus m1 m2 दे value किस देकल 1 आगया ता 2 null to cancel होजेगा ता 10 theta दे value किस देकल root 3 आजेगी ता theta सड़ा किंद आगया पाई बाई 3 आगया ता option B जो है इसता correct answer आजेगा I hope एक questions तो daily बहुत useful रहे होंगे इस तरहां दी videos असी अग्यतो भी तो डिनल शेर कर दे रहांगे इस तरहां दी videos नूँ देखन लई साड़े चैनल नू subscribe जरूर कर लियो जी अगर तो नूँ वीडियो वधिया लगी होँए ता वीडियो नूँ वत्तवद लाइक, कमेंट, शेर जरूर करें वीडियो नूँ देखन लई आप सब्दा बहुत बहुत आन्वा